कि let R be a relation from Q to Q define by by R, यानी कि एक relation दिया हुआ है जिसमें देखो ए और बी है, सच दैट ए बी है वो किसमें आ रहा है, रेशनल नंबर में से आ रहा है, बट उन्होंने एक relation दिया हुआ है कि उनका जो डिफरेंस है वो क्या आना चाहिए भाई, इंटीजर में आना चाहिए, ठीक है। ये दिया हुआ तो देखते हैं भाई क्या है। तो यहाँ से सॉल्यूशन में देखो, पहले तो सॉल्यूशन में क्या है आपको आर, यानी आर आपको गिवन है किस तरीके से, ए सच दैट ए और बी है वो बिलोंग कर रहा है किसमें से, क्यू में से, एंड ए, ए माइनस का बी माइनस का जेड, ठीक है। इसका क्या होना चाहिए, ए माइनस का बी है वो किसमें आना चाहिए, इंटीजर में आना चाहिए, ठीक है। तो पहला देखो, पहला जो प्रूफ है वो क्या बोल रहा है कि भाई इसमें जो ए माइनस ए बी है वो किसमें आना चाहिए, इस relation में आना चाहिए, for all A belonging to इसके लिए। तो यहाँ से प्रूविंग के लिए क्या करेंगे भाई, देखो भाई ए कोमा है वो लेते हैं भाई, ए कोमा है वो किसमें है भाई, आर में है, ठीक है, relation में है ना, क्योंकि एक इस प्रकार का इसमें से लेना है ए बी टाइप का, तो हमने क्या लिया, दोनों एलिमेंट सेम ले लिया। अब वो देखो कि क्या ये ए और बी यहाँ पे किसमें है भाई, यहाँ पे लिख दो भाई ए है वो बिलोंग करता है किसमें से, क्यों। अब अपने पास एक relation दिया हुआ है इस क्वेश्चन में z माइनस का b, ठीक है, a माइनस का b, जहाँ पे देखो अपना ये तो a है और यही b है, यानी कि दोनों a और b क्या है, सेम है। इसका मतलब a की जगह तो a रख दो, b की जगह भी a रख दो, इक्वल टू जीरो आया। क्या जीरो आपका इंटीजर में बिलोंग नहीं करता है, करता है ना इंटीजर में, तो ये क्या हुआ, इंटीजर में बिलोंग करता है, इसका मतलब ये है आपका ट्रू स्टेटमेंट भाई, ठीक है, ट्रू है ना, सो दैट कि ये हमें क्या है भाई, प्रूफ हो गया भाई ये इसके अंदर। तो यहाँ से क्या लिखेंगे भाई, ए है वो क्या होगा, ए बी है, जिसमें क्या लिखना है कि ए है वो किस में आना चाहिए, relation में आना चाहिए। तो यस ये क्या है भाई, relation में है, ए और बी है वो किसमें आ रहा है, relation में आ रहा है, किसके लिए कि for all A belonging to Q. यहाँ से अब देखो क्या किया हमने, जो प्रूफ करना था उसको लिया ए कोमा ए को, जो कि इसका किसका relation का एलिमेंट है। अब देखो क्या ये प्रॉपर्टी सेटिस्फाइड कर रहा है, A minus A equal to zero, हाँ यस ये इसका प्रॉपर्टी सेटिस्फाइड कर रहा है, ठीक है। लेकिन ये हमने रुकिए पहले ऐसे नहीं करेंगे इसको, देखिएगा दोबारा से देखिएगा कि हमें देखो ये प्रूफ करना है कि ये आर में आना चाहिए, ठीक है। तो ए कोमा ए आर में कब आएगा, जब ये इस वाली प्रॉपर्टी को यहाँ से कोई भी एलिमेंट है जो इसमें बिलोंग कब करेगा, जब ये वाली प्रॉपर्टी सेटिस्फाइड करेगा। तो हम क्या कर रहे हैं यहाँ पे ए कोमा ए जैसा कुछ भी एलिमेंट ले रहे हैं, जहाँ पे ए है वो किसमें है, किसमें आ रहा है भाई relation, किसमें आ रहा है, ए है वो रेशनल नंबर में। अभी ये नहीं बोल रहे हैं कि ये इसका relation का एलिमेंट है, ठीक है। अब इस प्रॉपर्टी को सेटिस्फाइड कराएंगे भाई, ये जो अपने को गिवन है ना ये वाली ए माइनस का बी, ए माइनस का बी जैसे यहाँ से ए माइनस ए किया तो आपको देखो यहाँ पे क्या मिला, यहाँ पे मिला आपको जीरो। देखो जीरो बिलोंग करता है किसमें, इंटीजर में। इसका मतलब ये जो ए कोमा ए है वो आपका किसमें आ गया, आपके relation में बिलोंग कर रहा है। और फॉर ऑल किसके लिए, ए बिलोंगिंग टू इंटीजर यानी कि रेशनल नंबर के लिए। इसका मतलब ये वाला प्रूफ होता है, ठीक है। ये स्टेटमेंट आपका सही स्टेटमेंट है। सेकंड में देखिएगा कि सेकंड में ये बोला कि ए बी तो है वो अपना relation में है, तो प्रूव करो कि बी ए बी क्या होना चाहिए, इस relation में आना चाहिए। तो सेकंड के लिए देखिएगा कि हमें देखो गिवन तो क्या है भाई, गिवन क्या है भाई, गिवन में ये है कि ए कोमा बी है जो कि क्या है relation में बिलोंग करता है, ठीक है। तो यहाँ से प्रूफ करना है कि ये किस में आए, कि ये बी, बी कोमा ए है वो आर में आए, ठीक है। अब इसी में यदि ये दिया हुआ है इसका मतलब ये relation में, इसका मतलब ये वाली प्रॉपर्टी ये सेटिस्फाइड करता है कि ए माइनस बी है वो किस में बिलोंग करेगा, जेड में। यदि आप देखो, यदि आप इसका कॉमन ले लोगे जेड, तो बी माइनस का ए बिलोंगिंग टू जेड, तो यहाँ से क्या ये बी माइनस ए है वो क्या माइनस जेड में बिलोंग नहीं करता, इंटीजर का ही तो एलिमेंट होगा ना, ठीक है। तो ये भी इंटीजर, ये भी बिलोंग करेगा इसमें, क्योंकि यहाँ से हमने माइनस कॉमन लिया और माइनस यदि पूरे इंटीजर सेट को आप माइनस से मल्टीप्लाई करा दोगे तो उसमें कुछ फर्क नहीं पड़ने वाला, जो पॉजिटिव थे वो नेगेटिव हो जाएंगे और जो नेगेटिव थे वो पॉजिटिव हो जाएंगे, तो आएगा तो वो जेड के इक्वल ही, ठीक है, कोई दिक्कत नहीं है। यहाँ से देखो बी माइनस का ए को हमने किस में प्रूव कर दिया, तो इसका मतलब जो अपने पास जो बी कोमा ए है वो भी आपका किस में आएगा, जेड में आएगा, फॉर ऑल ए बिलोंगिंग, ठीक है। यहाँ से किस में आ जाएगा, ये relation में आ जाएगा जेड में, तो ये आएगा, ये बिलोंग करेगा relation में for all a belonging to integers में, तो ये इंटीजर में बिलोंग करेगा, ठीक है। अब देखो इसका थर्ड स्टेटमेंट क्या है भाई, तो थर्ड स्टेटमेंट क्या है, यहाँ से ए कोमा बी बिलोंग करता है किसमें, relation में, and B comma C belong करता है relation आर, आर में। तो यहाँ से देखो क्या ये इम्प्लाई करता है, इम्प्लाई के इस तरीके से और इस तरीके से यहाँ से ये बिलोंग करना है, जो कि हमें ये तो शो करना है यहाँ पे, ठीक है। अब देखो यहाँ से इसमें गिवन क्या है आपको, गिवन तो है आपको देखो ए, ये भी आपका relation में बिलोंग कर रहा है आर में, ठीक है। अब दूसरा देखिएगा कि बी कोमा सी है वो भी आपका किसमें है, relation में बिलोंग कर रहा है, ठीक है। अब अपने को प्रूफ क्या करना है, प्रूफ के लिए क्या करना है, यहाँ से अपने को प्रूफ करना है कि ए कोमा सी है वो भी किस में आना चाहिए, relation में। तो देखो पहली वाली कंडीशन से चलते हैं कि ए कोमा बी है वो relation में है, तो हम इसको क्या लिखेंगे कि ए माइनस बी जेड में बिलोंग कर रहा है, ठीक है। अब दूसरी एक कंडीशन इक्वेशन नंबर फर्स्ट, अब सेकंड कंडीशन आपके लिए देखो क्या गिवन है, यहाँ से बी कोमा सी है वो भी आपका किस में, relation में। तो यहाँ से क्या है कि बी माइनस का सी इक्वल टू बिलोंग किस में कर रहा है भाई, बिलोंग कर रहा है ये जेड के अंदर, ये इक्वेशन नंबर सेकंड। अब इन दोनों को ऐड करो आप, देखो कुछ ना कुछ ऐड करने पे देखो क्या आएगा, ए माइनस का बी प्लस बी माइनस का सी। अब दोनों को ऐड करेंगे तो ये टू जेड आएगा, टू जेड से क्या होने वाला है, एक ही बात है, ये भी तो जेड में ही बिलोंग करता है ना कहीं ना कहीं भाई। टू जेड का मतलब जेड के टू का मल्टीपल, वो किस में आएगा, जेड में तो आएगा ना, तो इसका मतलब ये आएगा, यहाँ से ये कटा तो ए माइनस का जेड किस में आया, सी में, और इसका मतलब ए रिलेटेड टू क्या हो गया, जो ए सी का ऑर्डर्ड पेयर है, ए सी ऑर्डर्ड पेयर है वो भी relation में आ जाएगा for all A C belonging to Q यहाँ से। तो आई होप ये आपको तीनों प्रूफ क्लियर हुए होंगे कैसे क्या करना है, क्योंकि इनको हमें शो करना है। कहीं पे इस प्रकार के क्वेश्चन आते हैं। अब ये देखो आपको ये Equivalence Relation के बारे में बताना चाह रहा है, लेकिन यहाँ पे आपके एनसीईआरटी में नहीं दिया हुआ है। तो ट्वेल्थ में जब भी Equivalence Relation आता है तो उसमें हमें तीन प्रॉपर्टीज पढ़नी होती है, जिसमें पहले वाले को हम Reflexive बोलते हैं, सेकेंड को सिमेट्री बोलते हैं, थर्ड वाले को Transitive प्रॉपर्टी बोलते हैं। ये किसी भी relation की तीन प्रॉपर्टी यानी टाइप ऑफ relation है ये।